Hello everyone, welcome back to my new vlog. कैसे हैं आप सभी? होप आप लोग अच्छे होंगे फ्रेंड। तो जी आज है दिन बुधवार, सप्तमी है आज। तो आज मुझे करना था सप्तमी का पूजा। सुबह उठी तो सोची कि ब्लॉग स्टार्ट नहाने के बाद करूँगी। फिर मैंने कहा कि नहाने से पहले तो मैं खाना बना रही थी, तो मैंने कहा तो फिर ये चीज़ मैं आप लोग के साथ कैसे शेयर कर पाऊँगी। तो फिर मैंने लास्टली ब्लॉग जो है स्टार्ट कर दिया। तो जी अभी मैं बना रही हूँ मूँग दाल की पूरी और आलू की टमाटर की सब्ज़ी। आ, क्यों बना रही हूँ, ये मेरे पतिदेव का फुल डिमांडेड खाना था। कल उनका फास्टिंग था तो कल ही वो मुझे लाइक like, uh, मतलब कितने बजे बताऊँ, शाम के टाइम पे वो ऑफिस में ही थे, तो वो मुझे एक वीडियो भेजते जिसमें कि मूंग दाल का पूरी था। तो मैं सोची कि ठीक है मैं प्रॉपर यही बनाऊंगी, मूंग दाल की पूरी आलू टमाटर की सब्ज़ी था। तो रात में ही मैं ना जो मूंग दाल होता है ना उसको भिगो के रख दी थी और फिर मैंने उसको मिक्सर में पीस ली थी। मिक्सर में पीस के और फिर उसमें आटा डाल के अजवाइन, नमक, हल्दी और क्या क्या डाली थी, हाँ कस्तूरी मेथी, घी, ये सारी चीज़ डाल के मैं आटा को अच्छे से गूँथ ली हूँ। मूंग दाल को ना आपको रात भर भिगो के छोड़ देना है, बिना छिलके वाला दाल का। और मैं डाल दी हूँ जो मेरा आटा मेकर मशीन है, जिनके पास मशीन ना हो वो हाथ से ही आटा तो बहुत अच्छे से गूँथ लेते हैं। तो ये देखिए मेरा आटा बहुत अच्छे से तैयार हो गया, एकदम सॉफ्ट आटा, और ये पूरी बनने के लिए रेडी है। इसको मैं थोड़ा सा रेस्ट में रख दूँगी क्योंकि मैं नहाने के बाद ही बनाऊँगी। गरम गरम पूरी पतिदेव को खिलाना है भाई, उनका पूरा डिमांड था आज कि मतलब कल वो मेरे को जब मैसेज किए ना, वो वीडियो शेयर किए तो हम वीडियो में देखे जैसे दे बनाया था, मतलब जैसे उसमें देखे बनाया था वैसे सेम हम भी बनाए हैं। तो होप कि पतिदेव को पसंद आए, तो उनको खिलाने के बाद पूछूंगी कैसा है नहीं है। साथ में मैंने अभी I think आलू छील लिया है, आलू छील के काट ली हूँ। और उसके बाद यहाँ पे आ, मैं आ गई थी, क्या करने आई थी, हाँ ये लहसुन प्याज टमाटर जो है वो काट रही थी। कभी कभी पता है वॉइस ओवर करते करते ना बहुत सारी चीज़ें ना मैं भूल जाती हूँ कि मैं क्या बोल रही हूँ क्या नहीं बोल रही हूँ। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है क्या? मेरे साथ ना बहुत बार हो जाता है कि वॉइस ओवर करते करते चीज़ें भूल जाती हूँ, क्योंकि मेरा ध्यान ना मेरे छोटे वाले बाबू पे रहता है। मैं वॉइस ओवर करती भी रहती हूँ तो उसको देखती रहती हूँ ना, बहुत बार क्या होता है वो कुछ ना कुछ ऐसा कर देता है कि मैं बोलते बोलते ही भूल जाती हूँ। सो, यहाँ पे मेरा ये मैनुअल चॉपर है जो मेरा काफ़ी यूज़ में आता है, मैंने आपको बताया ही है। झटपट में सब्ज़ी जो है मैं इसको तैयार कर लेती हूँ। और अभी मैंने जो भी कब मेरी ना एक आदत है कि जैसे मैं आ, मतलब वहाँ काउंटर टॉप पे स्लैब पे जो भी सब्ज़ी काटती हूँ ना, मैं लगे हाथ उसको पोंछ देती हूँ और क्लीन भी कर देती हूँ स्लैब को। इससे मेरा किचन जो है ना हमेशा साफ़ सुथरा नज़र आता है। यहाँ पे मैंने कुकर में सरसों का तेल डाली हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम की बहुत कमी है। टाइम ज़्यादा रहता तो पहले आलू को उबाल लेती और कढ़ाई में सब्ज़ी बनाती, लेकिन टाइम के कमी के वजह से, क्योंकि अगर मैं टाइम से नहीं बनाऊंगी तो पतिदेव निकल जाएंगे ऑफिस के लिए, तो फिर मेरा ये सारा करना व्यर्थ हो जाएगा। इसीलिए मैं फटाफट से बना रही हूँ उनके लिए। तो मैंने कुकर में ही डायरेक्ट आलू छील लिया है, डायरेक्ट कुकर में आलू डाल के बना दूँगी। सरसों के तेल में जीरा डाली हूँ, उसके प्याज, लहसुन और टमाटर का जो मैं चॉप की हूँ वो सारी कुछ इसमें डाल के थोड़ा देर इसको अच्छे से इसका जो भी कच्चापन है ना वो हट जाए। उसके बाद हम इसमें मसाले को ना ऐड करेंगे। मैं इसको ढक दी थी थोड़े देर के लिए कि थोड़े अच्छे से ये बन जाए और अभी ये अच्छे से पक गया है। अब मैं इसमें डालूँगी जो हमारे ड्राई मसाले हैं, हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, मिक्स मसाला, किचन किंग मसाला, ये सारे मसाले जो है मैंने इसमें ऐड कर के थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ मसाले में। और इसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे नमक स्वाद अकॉर्डिंग जितना आलू को मैं देखी, जितना आलू था उस हिसाब से कर दी। आजकल का आलू जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा मीठा मीठा आने लगा है हमारे इधर, तो आलू का चोखा खाओ या आलू का सब्जी खाओ ना वो टेस्ट नहीं आता है, क्योंकि मीठे मीठे आलू में ना मतलब वैसा सब्जी में टेस्ट नहीं आता, पर हस्बैंड को खाना था तो इसीलिए मैं भी बना दे रही हूँ। तो मीठा मीठा आलू ना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, तो इसीलिए मैं यहाँ पे आलू डाल दी हूँ और मसाले में ना आलू को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और जैसी पतिदेव बोले ना मैं वैसी बोली कि ठीक है मैं बना दूँगी। होता है ना कोई चीज़ देख के ना हमें खाने की इच्छा होती है तो मन करता है कि ऐसा बना बनाया मिल जाए तो हम खा लें। मेरे साथ भी ऐसा होता है, वो अलग बात है कि मुझे तो खुद ही बनाना होता है, मुझे ही नहीं मेरी जैसी जितनी भी हाउस वाइफ्स है उनको अपना अपने पसंद का खुद ही बनाना पड़ता है। ढेर सारा धनिया पत्ता काट के मैं डाल दी हूँ और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसमें लगा दूँगी दो से तीन सीटी। उसके बाद हमारा ये सब्जी है रेडी हो जाएगा और मैं फटाफट से नहाने चली जाऊंगी। सुबह सुबह रंजना आई थी, झाड़ू पोछा बर्तन करके चली गई है। झाड़ू पोछा करने के बाद भी ना मेरा घर आजकल आपको झाड़ू पोछा जैसा नहीं लगेगा। दोनों बच्चे जो परेशान करते हैं ना, मैं आपसे क्या बताऊँ। रिशांक अभी स्कूल नहीं जा रहा है क्योंकि अब अभी उसको न्यू स्कूल में जाना है, तो छुट्टी पड़ गया है, तो जब हम लोग शिफ्ट हो जाएंगे तो वो दूसरे स्कूल में जाने वाला है। इस वजह से ना वो छोटे वाले बाबू के साथ इतना परेशान करता है ना, कुछ बोल नहीं सकते। अब बच्चों को आप खेलने से भी मना नहीं कर सकते, अब घर घर में है तो दोनों बच्चे साथ में खेलेंगे तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगा। और नीचे देख सकते हैं मेरा काफ़ी ज़्यादा कार्टून रखा हुआ है क्योंकि बहुत सारी पैकेजिंग जो है वो मैं कर ली हूँ, क्योंकि अकेले ही सब कुछ करना है तो सारा कुछ अकेले मैनेज कर करना है तो मतलब टाइम से हो जाए। उसके बाद सब्जी चढ़ा दी हूँ पूरी, जब मैं नहा के पूजा करूँगी तब बनाऊँगी। और यहाँ पे आ, मैं क्या निकाल रही थी, हाँ जी, यहाँ पे मेरे देख सकते हैं बहुत सारा पैकिंग मैंने कर लिया, इसीलिए घर थोड़ा सा आपको अस्त व्यस्त लग रहा है। रीज़न ये है कि मेरी पैकिंग जो है शिफ्टिंग की चल रही है, क्योंकि दो तीन दिन ही बचा है मुझे नए घर में शिफ्ट होने के लिए। ये घर मैं क्यों छोड़ रही हूँ, रीज़न कुछ भी नहीं है, ये घर मुझे बहुत अच्छा लगा था, मुझे ये घर से बहुत कुछ मिला है। मैं ये घर सिर्फ इसलिए छोड़ रही हूँ क्योंकि ये घर थोड़ा सा छोटा है।
और रीज़न यही है क्योंकि छोटा घर है, मेरा काम बहुत ज़्यादा बड़ा है और यूट्यूब का काम है, इतने सारे कपड़े आते हैं, ये सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें। तो ये जो ग्रीन कलर का मैं साड़ी निकाली हूँ, ये पूरा न्यू साड़ी है, मैंने अभी तक एक बार भी ये साड़ी नहीं पहना है। ये साड़ी मुझे अमेज़ोन में मिला था, अमेज़ोन से मुझे रिसीव हुआ था ये साड़ी। तो अभी आज सप्तमी है तो माता रानी को मैं सप्तमी के दिन साड़ी चढ़ाती हूँ। हर आ, मतलब जब भी नवरात्रि आता है तो जो अप्रैल वाला नवरात्रि होता है उसमें मैं नवमी के दिन पूजा करती हूँ और इसमें सप्तमी के दिन करती हूँ। मतलब जैसा मेरे ससुराल में होता है वैसा मैं करती हूँ। मेरे ससुराल में सप्तमी के दिन दुर्गा जी को साड़ी चढ़ता है और उनको सिंदूर बिंदी ये सारी चीज़ें चढ़ता है। बहुत सारा चीज़ और भी आ, मतलब जो भी मतलब होता है मेकअप का सारा सामान आप चढ़ा सकते हो। लेकिन हुआ कि अभी जो शिफ्टिंग का काम है ना तो मैं उसमें थोड़ी सी व्यस्त हो गई, जिसकी वजह से मैं मतलब बहुत ज़्यादा कुछ नहीं मंगवा पाई। पर साड़ी, सिंदूर, बिंदी, चूड़ी ये मेरे पास अवेलेबल था तो मैं वो माता रानी को चढ़ा दी हूँ। तो और बाकी देख सकते हैं ग्रीन कलर की साड़ी है। हमेशा ना मैं रेड कलर की साड़ी चढ़ाती हूँ, हमेशा रेड कलर की। आज पहली बार, हाँ एक बार मैंने पिंक कलर का शायद चढ़ाया है और इस बार आई थिंक पिछले साल मैं पिंक कलर का साड़ी चढ़ाई थी, जो मैं अपने ससुराल गई थी तो वो साड़ी मैं अपनी सास को दे दी थी पहनने के लिए। क्योंकि हर साल क्या होता था ना, सप्तमी के दिन ना मैं सप्तमी का पूजा करके घर में और ससुराल चली जाती थी। हर साल मतलब शादी के बाद जितना भी दुर्गा पूजा आया है ना, सब में मैं मतलब छः साल गई हूँ, एक साल सिर्फ नहीं गई थी। रीज़न ये था कि उस साल मुझे दार्जिलिंग जाना था, मेरा छोटा वाला भाई आया हुआ था, तो इस वजह से मैं उस साल ससुराल नहीं गई थी। बाकी मैं हमेशा ससुराल चली जाती हूँ, इस बार तो जाना ही नहीं है। और अभी देखिए, अभी हम लोग कर रहे हैं यहाँ पे आरती। यहाँ पे हम लोग सब लोग मिल के एक साथ आरती करते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है मुझे। ऐसे ये फैमिली ऐसा हमेशा से मे, मेरी चाहत थी कि जब हम लोग ना सब आदमी एक साथ आरती करें, बहुत अच्छा लगता है। ये टाइम जो होता है ना, मैं भी फटाफट से काम करके नहा के आ जाती हूँ, तब तक पतिदेव मंदिर को साफ़ करके और पूजा करने लगते हैं और मैं भी दोनों बच्चों को नहा देती हूँ झटपट में और मैं भी रेडी हो जाती हूँ, मैं भी मंदिर में बैठ जाती हूँ। साड़ी चढ़ा दी, बहुत अच्छा लगा। सप्तमी पूजा कंप्लीट हो गया था। उसके बाद मैं तुलसी जी में जल चढ़ा ली थी एंड उसके बाद मैं यहाँ पे पूरी जो है ना वो तलने लगी लगी थी कि पतिदेव को दे दूँ नाश्ता, नहीं तो वो ऑफिस निकल जाएंगे और जब वो ऑफिस निकल जाएंगे ना तो फिर उनका आना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और अभी बहुत ज़्यादा काम भी है ना, जिस वजह से वो थोड़ा सा ना परेशान हो जाते हैं। और मैं अभी वॉइस ओवर कर रही हूँ ना तो मेरा बाबू ना पूरा का पूरा परेशान है, मतलब कि मैं <laughs> फ़ोन में बात करती हूँ ना, सब वॉइस ओवर कर रही हूँ तो वो पूरा परेशान हो गया ना, बस मेरे पास आ रहा है।
सो ये मूंग दाल की पूरी ना सच में गाइस बहुत अमेजिंग बना था। आप थोड़ा सा इसमें ना मतलब लाइक अगर आपके घर में तीखा लोग खाते होंगे ना तो थोड़ा सा तीखा मिर्च भी डाल दोगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। मेरे पतिदेव तो तीखा खाते नहीं, इसलिए मैं तीखा डाली नहीं हूँ। बाकी ये पूरी ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था, बहुत ही ज़्यादा। आप दाल को ना मिक्सर में एकदम पतला करके पीस लोगे ना तो आपको और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। एंड ऑल द मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा। पहले तो पति को देव को खिलाई थी और ये देखिए बाबू भी मेरे गोद में आए। तो यहाँ पे पतिदेव कर रहे हैं नाश्ता, ये देखिए, और इनका सुपुत्र को देखिए, ये मेरे सुपुत्र को देखिए, ये भी नहा धो के हम लोग सब आदमी पूजा पाठ कर चुके हैं और ये नाश्ता पतिदेव के डिमांड पे है।
क्या लो
क्यों जी? हाँ अच्छा है।
हाँ बहुत अच्छा है। हम्म।
हाँ बहुत अच्छा है।
कल ये बोले थे कि हमको यही खाना है। बाबू अच्छा लग रहा है?
हाँ? हाँ मेरा दिमाग खराब मत करो चलो खाओ।
हाँ, हम आपका दिमाग खराब कर रहे हैं।
और इतना करने के लिए आपको धन्यवाद जो मेरे लिए इतना किए।
आप कल वीडियो जब भेजे थे ना, उसी टाइम पे टाइम वीडियो हम देख लिए, हम समझ गए कि हम रात में रात में मूंग दाल फूलने के लिए भूल गए थे। तीन बजे जब भोरवा में उठे हैं ना, बउआ का जब दूध,
अब आलू लगने लगा मीठा।
हाँ आलू मीठा आ ही रहा है। ये आलू का चोखा भी अब अच्छा नहीं हो रहा है। उस दिन हम तहरी बनाए थे ना तो मीठा मीठा आलू आ रहा है। ऐ क्यों ऐसे मुँह कर रहे हैं?
अरे अरे गरम है आलू।
गर्म है तो ठंडा होगा ना, पंखा क्यों नहीं खोल लिए? एसी भी बंद है, पंखा भी बंद है, सारी चीज़ें बंद है।
चलो पक्का चलाओ।
पंखा चलाते हैं सबको, सबको बोलो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बोल दीजिए सबको। नहीं
अपने मेरा नहीं करना है।
आपका पहले मेरा चैनल का सब्सक्राइब करवाइए ना।
नहीं नहीं हम नहीं करेंगे पहले मेरा है।
ए लाडा, मेरा लाडा करवा देगा। ए लाडू खाना खा रहे हो जी?
चैनल को लाइक कर देना।
ये मेरा लाडा,
मम्मी के लिए चैनल को लाइक कर देना।
लाइक कर देना। तो चलिए गाइस अब हम भी खाते हैं, पतिदेव खा लेते हैं।
और तुम भी खा लो।
तो पतिदेव चले गए थे ऑफिस। फिर मैं थोड़ा देर अपना रील बनाई, वीडियो का काम की, थोड़ा बहुत सा प्रोडक्ट आया था उन सब का रिव्यू का वीडियो बनाई हूँ। उसके बाद मैं आ गई थी सीधे छत में, क्योंकि कपड़े थे, थोड़ा बहुत सा बेडशीट था, तो मशीन में डाल देने से कपड़े तो पूरे उलझ जाते हैं। एक पता है एक सिलिकॉन का बॉल आता है, वो ना डालने से कपड़े जो होते हैं ना वो एक दूसरे में उलझते नहीं है। लेकिन मेरे पास पहले था वो, मेरा बड़ा वाला बेटा कहाँ खो दिया ना रिशांक, मुझे खुद भी नहीं पता है। सो यहाँ पे मैं कपड़े सारे डाल देती हूँ सूखने के लिए। उसके बाद चलेंगे नीचे, बाकी का जो काम है वो करेंगे। और अभी ना आपको तीन चार तीन दिन तीन चार दिन बाद I think, हाँ दशहरा के बाद आपको इतने अच्छे अच्छे ब्लॉग्स देखने को मिलेंगे फिर से। होता है ना कुछ लाइफ में नया होता है तो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट होता है। बहुत लोग मुझसे ये पूछ रहे हैं इंस्टाग्राम पे मेरे को मैसेज किए कि आ, एक फेस दो तीन तो फेसबुक पे भी मैसेज था, लेकिन एक इंस्टाग्राम पे भी मुझे मैसेज था, आप ये रूम क्यों छोड़ रही हैं, बहुत अच्छा है। बिल्कुल सही कहा आपने, बहुत अच्छा ये मेरा घर था, बहुत ही अच्छा था, बट छोटा था ना, तो जिस वजह से मुझे थोड़ी सी दिक्कत परेशानी तो होता ही है ना, दो बच्चों के साथ मेरा इतना सारा काम है, इतने सारा कॉलैब के प्रोडक्ट्स आते हैं, तो सारा कुछ देखना पड़ता है ना, तो इसलिए थोड़ा सा बड़ा घर तो चाहिए ना अपने काम को लेके। गाइज होप कि आप लोग मेरी बातों को समझेंगे।
सो, अभी मैं फटाफट से ये सारे कपड़े को मैंने फ़ोल्ड कर लिया था। फ़ोल्ड करके अभी रिशांग का ये जो अलमीरा है ना इसको भी मुझे पैक करना है लेकिन मैं सोच रही हूँ एक दिन पहले इसको पैक करूँ कि बच्चे का कपड़ा ना एक बैग में रखूँ वहाँ जाके फिर उसको ठीक करके उसमें रख दूँ कि मुझे ज़्यादा ढूंढना ना पड़े। और हस्बैंड का कपड़ा मैं सोच रही हूँ एक जगह रखूँ जिससे कि मुझे ढूंढना ज़्यादा ना पड़े। तुरंत शिफ्टिंग में क्या होता है ना कि आपको चीज़ें मिलती नहीं है कि कौन चीज़ कहाँ रखा गया। ये सारी चीज़ें हैं। और ये कपड़ा ना मैं धोई थी लेकिन ना ये ना हल्का हल्का सा भीगा सा है तो मैं इसको दोबारा से गेट पे रख दी हूँ कि ये सूख जाएगा और बाकी ये सारी चीज़ें हटा के इस बेड को क्लीन कर लेंगे। बेडशीट तो चेंज नहीं करूँगी अभी मैं, ना ही बेडरूम का करूँगी, ना ही ये बेडशीट चेंज करूँगी, क्योंकि अब बेडशीट धोते धोते ना मेरा दिमाग ख़राब हो चुका है गाइज़। सच बता रही हूँ, मेरा ना एकदम इतना कपड़ा हो जा रहा है ना धोने के लिए घर में कि मशीन चला जाए, जबकि हाथ से नहीं धोना पड़ रहा तब परेशान हो जा रही हूँ, अगर हाथ से धोना पड़ता तो पता नहीं क्या होता। मशीन में दो तीन लॉट मशीन लगाओ, उसके बाद छत पे कपड़े डालने जाओ, फिर छत पर से कपड़ा लाने जाओ, तो ये बड़ा ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। और क्या होता है ना, बाबू बहुत ज़्यादा रोने लगता है। अभी मैं छत पे गई भी थी ना तो मेरा छोटा वाला बाबू को मैं सुलाई थी थोड़ा देर के लिए, वो सोया तो मैं दौड़ के गई छत पे और फटाफट से दो तीन रील बनाई। रिशांग था ही मेरे साथ तो थोड़ा बहुत सा वो शूट कर देता है। रिशांग से ये मेरा ना, रिशांग थोड़ा सा हेल्प कर देता है। कभी कभार मैं उसको बोलती हूँ मेरी वीडियो शूट कर दो तो वो शूट कर देता है। हालांकि छोटा बच्चा है ना तो मैं उसको भी ज़्यादा परेशान इन सब चीज़ों से नहीं करती हूँ। मैं नहीं चाहती कि आ, मतलब मेरा बच्चा थोड़ा भी परेशान हो मेरी वजह से, इस रीज़न से। सो, चलिए गाइज़ आज का जो ब्लॉग है इसी के साथ मैं एंड भी करूँगी। और पहले तो ये बेड ठीक कर लेती हूँ फिर ही ब्लॉग एंड करूँगी। और आप लोग को मेरा ब्लॉग कैसा लगा है कमेंट करके बताइएगा। एंड प्लीज़ थोड़ा अच्छी कमेंट कीजिएगा कि मैं अपने चैनल पर रखने रख भी पाऊँ। बहुत लोग ऐसे पता नहीं क्या ही वाहियात लिख देते हैं कि फिर मुझे उनका कमेंट या तो रिमूव करना पड़ता है या तो उनको ब्लॉक कर देना पड़ता है, क्योंकि मेरे पास इतना समय नहीं होता कि मैं सबके कमेंट्स पढ़ूँ और देखती रहूँ। ये इतना मेरे पास टाइम नहीं होता है, क्योंकि मेरा एक छोटा सा बच्चा है और दो, एक छोटा बच्चा नहीं बोलूँगी, दो छोटा बच्चा है। रिशांग भी सिर्फ और सिर्फ छः साल का ही है, तो उस पर भी प्रॉपर तरीके से मुझे ध्यान देना पड़ता है। और अभी जब उसका न्यू स्कूल हो जाएगा, सब कुछ न्यू सेटअप हो जाएगा, तो मुझे उस पर और भी ध्यान देना पड़ेगा, उसके सिलेबस जानने पड़ेंगे कैसा क्या है नहीं है। तो वीडियो के साथ साथ अपने घर के काम के साथ साथ मुझे ये सारी चीज़ों को हैंडल अकेले ही करना पड़ता है, because husband के पास इतना टाइम नहीं होता है। वो सुबह ऑफिस जाते हैं तो एक मिनट रात को आते हैं, तो उनके पास क्या ही टाइम होगा। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। Thank you so much for watching my video guys.